तीन चार बार यह चैनल और एकाज चैनल और भी हमने उनको कानूनी नोटिस दिया कारवाई की धमकी दी तो फोन करके कहते हैं साब गलती से हो गया अठा देते हैं लेकिन जो नुकसान होना होता है वो हो चुका हुँँ देखिए साब आपके माध्यम से मैं पूरे देश के म मीडिया को भी और खास दौर पर भारती जनता पार्टी को मीडिया से हमारी क्या दुश्मनी आप अपना काम करिए हम अपना काम कर रहे हैं बस शर्त है कि काम करते रही है अपना और आपका काम क्या है मैं आपको बताऊं मेरी इतनी आउकात नहीं है आप मुझसे जादा सम ले, that our decency is our shackle, no, I am sorry, this is our ornament, हम चुप नहीं रहेंगे, आज के बाद एक व्यक्ति भी, और ये भारती जनता पाटी विशेश तोर पे ध्यान से सुन ले, एक व्यक्ति भी हमारी पाटी, हमारे नेता, हमारी विरासत के खिलाफ एक शब्द बोलेगा, एक तक्थे तोड़ मरोड के पेश करेगा, तो वो कई-कई पीडियों तक उनको याद रखना पड़ेगा, ये चेतावनी मानले भारती जनता पाटी तो उचित रहेगा, जिन सांसदों ने और अभूतपूर्व मंत्रियों ने इस वीडियो को अभी भी अपने सोशल मीडिया पर रखा है, वह भी आज सुन लें, बैठे होंगे हैदराबाद में, वह भी ध्यान से सुन लें, देखते रहे हैं हमारी कारवाई, आने वाले दिनों में उनके साथ कानून सम्मत कैसी कारवाई की जाती है, भारती जनता पाटी, नागपूर तक सब को ये, Z News के एंकर रोहित रंजन की मुश्कले अब बढ़ गई है, जीहां सुधी चोदरी की जगे जिस एंकर को DNA शो होस्ट करने के लिए दिया गया था, अब वो TV स्टूडियो से सीधा जेल पहुच गया है, अब से थोड़ी देर पहले ये खबर आई कि Z News के एंकर रोहित रंज रंजन के घर मंगलवार सवेरे 36 गड़ पुलिस पहुंची, लेकिन उनके हाथ अभी भी खाली है, क्योंकि नोईडा पुलिस ने पहले ही रोहित रंजन को गिरफतार कर लिया, नोईडा के थाना सेक्टर 20 में रोहित के खिलाफ केस दर्ज किया गया था, माना जा रहा है कि राहुल गांधी के बयान को तोड मरोड कर दिखाने पर हुई FIR के सिलसले में उन्हें गिरफतार किया गया है, और 36 गड़ पुलिस भी इसी मामले में यहां ही है, रायपूर पुलिस जब रोहित के घर पहुंची तो उन्होंने ट्वीट कर कहा, बिना लोकल पुलिस को जा रानकारी दिए 36 गड़ पुलिस मुझे अरस्ट करने के लिए मेरे घर के बाहर खड़ी है, क्या ये कानूनन सही है, रोहित ने अपने ट्वीट में यूपी के मुख्यमंत्री योगिया दिक्तनाथ, SSP गासियाबाद और ADG जोन लखनू को भी टेक किया, हालांकि सरकार या पुलिस ने इस ट्वीट पर कोई टिपणी नहीं की, रोहित रंजन के ट्वीट पर दिल्ली BJP के नेता तेजिंदर पाल सिंग बगगा ने लिखा, प्लीज हेल्प शलमनी त्रिपाठी जी, शलमनी त्रिपाठी ने बगगा के इस ट्वीट के जवाब में लिखा, जी, वह उन्हें सूचित कर दिया गया है, पुलिस टीम ने कोट का गिरिफतारी वारंट दिखाया है, आपको सयोग करना चाहिए, जाच में शामिल होना चाहिए, और अपना बचाव अदालत में रखना चाहिए, रोहित रंजन के खिलाफ चत्तिसगर और राजस्तान में कई अपने दफ्तर पर हमला करने वाले लोगों को माफ करते हुए कहा था कि वो बच्चे हैं उन पर कोई करवाई नहीं करनी चाहिए, लेकिन रोहित रंजन ने उनके इस बयान को तोड मरोड कर एक हिस्सा अपने शो में दिखाया और कहा कि उदैपूर कांड के आरोपियों को राहुल गांदी ने बच्चा कह दिया है और कह रहे हैं कि उन पर कोई करवाई नहीं करनी चाहिए, वो बच्चे थे बच्चों से गलती हो गई, इस बयान की क्लिप वाइरल हो गई, लगातार सोशल मीडिया पर इस बयान को इस तरह से दिखाया जाने लगा कि राहुल गा गांदी इतने संगीन आरोप के जो आरोपी हैं उनको बच्चा कह रहे हैं तो इससे राहुल गांदी की च्छवी पर दाग जरूर लिगा, इस मामले में 36 गड में एक F.I.R. दर्ज हुई है, वहीं दो दिन पहले नोईडा में Z.News के दफ्तर के बाहर भी परदशन हुआ थ उसके बाद से ही कॉंग्रेस समलावर है और रोहित रंजन पर कई राजों में इस बयान को लेकर मुकद में दर्ज हुए हैं, हाला कि रोहित रंजन ने उसके बाद माफी मांग ली थी, उन्होंने लिखा था कि गल्ती से मानविय भूल से ये बयान चल गया, इसके लिए हम माफी मांगते हैं, लेकिन तब लोगोंने सवाल किया था कि ऐसी गल्ती आप अमिश शाह या नरेंद्र मोदी के मामले में क्यों नहीं करते, इस मामले में कॉंग्रेस शाशित राज्यों में कई जगे मुकद में दर्ज हुए हैं और ऐसा माना जा रहा है कि रोहित रंजन क कि मुश्किले कम नहीं होने वाली उन्हें गिरफतार कर जेल में भीजा जाएगा, हलाकि नोईडा पुले से इस मामले में क्या कदम उठाती है, उस पर हमारी नजर बनी हुई है, कोई अपडेट आता है, तो हम आप तक जरूर पोजाएंगे, आप से अपील है कि हमारे चै